Hey guys, welcome back to my YouTube channel. और आज हम SNAPSEED पे एक अलग एडिटिंग देखेंगे। ब्लैकिश टोन को हम एडिटिंग करेंगे और ये picture बहुत ज़्यादा पुरानी है और इसको मैंने वीवो में क्लिक किया था। सो, सबसे पहले हम इसको SNAPSEED में ओपन कर लेंगे और हम थोड़ी सी डिटेलिंग्स को इसके ठीक कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको इसकी डिटेलिंग को ठीक कर लेना है। थोड़ा सा हमको इसमें थोड़ा सा डिटेल इंक्रीज़ करना है क्योंकि ये वीवो से क्लिक की हुई इमेज है और शायद इसमें इतने ज़्यादा डिटेल्स नहीं आए थे उस टाइम पे, क्योंकि ये दो तीन साल पहले की picture है जिस टाइम पे मैं फोटोग्राफी सीख रही थी। तो इस तरीके से हमें इसकी डिटेल्स को ठीक कर लेना है। और अब हम नेक्स्ट है हम डिटेल पे चलते हैं और हम इसके डिटेल को थोड़ा सा और इंक्रीज़ कर देते हैं इस स्ट्रक्चर और शार्पनिंग को ऐड करके। और अब हम इसको थोड़ा सा कर्व कर लेंगे। कर्व हम आर जी बी पे मैं कर रही हूँ इसको, आर जी बी पे हमें कर्व करना है और इसमें थोड़ा सा ब्लैकिश हमको ना बैकग्राउंड को थोड़ा सा ब्लैकिश कर देना है। इसको थोड़ा सा हम नीचे की तरफ टर्न करेंगे तो ये थोड़ा सा ब्लैकिश हो गया, ठीक है। अब हम चलेंगे ग्रेनी फिल्म पे और हम इस पे देख लेते हैं कौन सा फिल्टर जो है इस पे फिट बैठता है। सो अब देखते हैं यहाँ पे कौन सा फिल्टर जो है हमारे इस पे ज़्यादा अच्छा लग रहा है। सो आप भी इस तरीके से सारे फिल्टर्स को ट्राई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कौन सा फिल्टर आपके इमेज पे ज़्यादा बेस्ट सूट कर रहा है तो आप उसको कर सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा लग रहा है ये फ़िल्टर वैसे तो, लेकिन मैं आ, कुछ दूसरा ट्राई करूँगी। सो हम ये ट्राई कर रहे हैं। सो आप देख सकते हैं कि हमारी जो picture है वो काफ़ी अच्छी लग रही है, उसमें पूरा ब्लैकिश ब्लैकिश सा टोन आ गया है। एंड अब हम इसको ना थोड़ा सा, मैं ये जो थोड़ा सा घास भूसा दिख रहा है ना, मैं इसको क्लीन करना चाहती हूँ थोड़ा सा। सो हम इस पे चलते हैं और ईवी पे चलते हैं और हम इसको माइनस कर देते हैं, माइनस ज़ीरो पॉइंट वन, ठीक है, वन पॉइंट ज़ीरो सॉरी। सो हम इसको ना थोड़ा सा क्लियर कर देते हैं, थोड़ा सा हम इसको ब्लैकिश ब्लैकिश सा कर देते हैं ताकि ये हमारा थोड़ा सा छुप जाए और हमारी जो डिटेल है वो थोड़ी और अच्छी लगे। सो, इस तरीके से आपको अगर बैकग्राउंड भी black करना है तो आप इस टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने किसी भी चीज़ को, मतलब किसी भी picture में अगर आपको बैकग्राउंड को black करना है तो आप इस टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड मैं इसको फिर सेकेंड टाइम इसको फिर से अप्लाई करूँगी क्योंकि एक बार में होता है क्या कई बारी कि ये एक बार में पूरी तरीके से black नहीं होता, तो सेकेंड लेयर जब हम इस पर कर देते हैं तो वो हो जाता है। देख सकते हैं आप कि जैसे मैंने सेकेंड लेयर करा है तो ये और ज़्यादा ढक गया है। सो, अगर आपको इस तरीके से पूरा फुल black करना है तो आप इसमें थर्ड लेयर भी क्लियर कर सकते हैं। सो, इससे क्या होता है कि इजीली हमारा बैकग्राउंड black हो जाता है और हमारी जो इमेज है वो भी बहुत अच्छी लगती है। तो थर्ड लेयर मैं यहाँ पे नहीं करूँगी, बस टू ही लेयर्स करूँगी क्योंकि टू में ही मुझे लग रहा है कि वो थोड़ा सा आ, हाइड हो चुका है। सो, अब हम चलते हैं फिर से और फिर से हम उसी फिल्टर पे अप्लाई कर देंगे और अब देख अब हम इसको पूरा फिल कर देते हैं। अब देख सकते हैं कि अगर मैं इसकी स्टाइल को कम कर रही हूँ तो कैसा हो रहा है, लेकिन इसकी स्टाइल को जब हम हंड्रेड पे कर दे रहे हैं तो हमारा जो पिक्चर है वो कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो आप देख सकते हैं कि जो हमारी फाइनल पिक्चर है वो कितनी ज़्यादा अमेजिंग है। और अब यहाँ यहाँ पे थोड़ा सा ना हम यहाँ पे ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर देंगे थोड़ा सा, ताकि ये जो पिक्चर है थोड़ी सी हमें यहाँ से थोड़ी ब्राइट लगे, क्योंकि आ, हमने फिर से क्योंकि उसी फ़िल्टर को अप्लाई करा था तो वो थोड़ा सा डल लग रहा था। So here is our final picture. So आप देख सकते हैं कि कितनी ईजी तरीके से हमारी पिक्चर जो है एडिट हो चुकी है। तो thank you so much for watching.